Hello friend, स्वागत है आपको मेरे चैनल gyan shivi पर। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Jovees Men Essential advance four in one moisturising face wash के बारे में। इसी फेस वॉश के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। इस फेस वॉश का फ़ायदा क्या है, इस फेस वॉश का नुकसान क्या है, किन किन समस्याओं में इस फेस वॉश का प्रयोग किया जाता है, कैसे और कब हम इस फेस वॉश का प्रयोग कर सकते हैं, सब हम बात करेंगे इस वीडियो में। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप पहली बार मेरे चैनल gyan shivi पर आए हैं तो मेरे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, बगल में बेल आइकन में ऑल नोटिफिकेशन जरूर ऑन कीजिए और वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर कीजिए, क्योंकि मैं अपने इस चैनल पर इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाती रहती हूँ। अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हैं और इस फेस वॉश के बारे में अगर आपके मन में कोई भी सवाल आता है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपकी कमेंट की रिप्लाई ज़रूर करूंगी। चलिए अब हम वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इस फेस वॉश का फ़ायदा क्या-क्या है, किन-किन समस्याओं में इसका प्रयोग किया जाता है। यदि आपके चेहरे में किसी भी प्रकार के दाग धब्बे हैं, पिंपल्स की निशान है, मुहासे है, ऑयली स्किन है, तो आप इन सभी समस्याओं में इस फेस वॉश का प्रयोग कर सकते हैं। खास करके इस फेस वॉश को मेन के लिए बनाया गया है। ये फेस वॉश पैराबेन फ्री है, सौ एम एल के ट्यूब में है ये फेस वॉश। ये फेस वॉश आपकी स्किन को डीप क्लीन करता है और चेहरे को वास्तविक चमकदार बनाने में हेल्प करता है। यह दैनिक उपयोग वाला फेस वॉश त्वचा को गहराई से साफ, शुद्ध और ताज़ा करता है। त्वचा की सुस्त सतह कोशिकाओं और अशुद्धियों को हटाता है। त्वचा को नरम, ताज़ा और अधिक कोमल और चमकदार महसूस कराता है। इस फेस वॉश में ज्वालामुखी खनिज अर्क होता है जो पिंपल्स को सुखाने और आगे निकलने से रोकने में हेल्प करता है। इसमें नीम है जिसका उपयोग शुद्धिकरण के लिए किया जाता है और यह मुहासे, जलन, अतिरिक्त तेल और दाग धब्बों के लिए एक प्राकृतिक हर्बल उपचार है। इसमें सफ़ेद मोरस की जड़ भी होती है जो उम्र के धब्बों को मिटाने और त्वचा की रंगत को एक समान करने में हेल्प करती है। यह छिद्रों को साफ और कसता है जिससे मुहासे, अतिरिक्त सीबम और पसीने को कम करने में हेल्प मिलती है। इसमें आंवला होता है जो एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है। इसके साथ इसमें विटामिन सी का एक समृद्ध स्रोत है जो आपकी त्वचा को चमकदार टोन और कसने में सहायता करता है और स्किन को इवन टोन करने में भी हेल्प करता है। अब हम बात करेंगे इस वीडियो में इस फेस वॉश के साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। इस फेस वॉश का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। अब हम बात करेंगे इस वीडियो में इस फेस वॉश को आप कब और कैसे लगा सकते हैं।
आप मॉर्निंग में भी इस फेस वॉश का यूज कर सकते हैं और रात को भी कर सकते हैं। चेहरे को गीला करें और थोड़ी सी क्वांटिटी में इस फेस वॉश को लेना है और चेहरे पर और गर्दन पर लगाकर हल्के हाथों से मसाज करना है, फिर धोकर अच्छी तरह से सुखा लेना है और कोई भी एक अच्छी मॉइस्चराइजर क्रीम आपको लगा लेना है। आप दिन में या रात में सोने से पहले कभी भी आप लगा सकते हैं, यूज कर सकते हैं इस फेस वॉश को।